Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पर। ये शॉर्ट नंबर हमारा 61 है। टॉपिक है आज का हमारा मिडवाइफरी एंड गायनकोलॉजी। ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ऑल स्टेट के जितने भी नर्सिंग एग्जाम्स होते हैं, और ये प्रीवियस ईयर्स के सॉल्व क्वेश्चन है। यहाँ पर काफ़ी डिटेल्स में समझेंगे, वीडियो को ज़्यादा स्किप ना करना क्योंकि वीडियो आपके लिए काफ़ी नॉलेजेबल होगा, वेरी वेरी नॉलेजेबल आपके लिए होगा, बहुत केनिंग वीडियो होगा आपके लिए। ठीक है, आप यहाँ पर क्वेश्चन को देखेंगे, काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन लिए गए हैं, हो सकता है बहुत सारे क्वेश्चन आपके लिए नए होंगे। ठीक है, आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर ऑल स्टेट के सी एच ओ एग्जाम्स के लिए, A N M, G N M, staff nurse exams के लिए, U P P C S के नर्सिंग ऑफिसर एग्जाम्स के लिए, E S I C nursing exams, Bihar A N M, Bihar C H O exams के लिए, U P C H O, U P N H M, Madhya Pradesh N H M, Madhya Pradesh C H O, Rajasthan C H O, Haryana, Punjab, Jammu Kashmir, Chhattisgarh, सभी राज्यों के लिए समान रूप से उपयोगी क्वेश्चन है। Army nursing, C R P F nursing, AIIMS nursing, P G I nursing, सभी परीक्षाओं के लिए समान रूप से उपयोगी क्वेश्चन है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पढ़ें, फिर इसके बाद आंसर बताएं क्या होगा इसका right answer. Question number first ये रहा आपकी स्क्रीन पर। प्रसव या लेबर की किस अवस्था में A R O M AROM किया जाता है? At which stage of the labour AROM is done. क्या होगा राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी राइट आंसर आपको लग रहा हो बता सकते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्या? ऑप्शन डी सेकंड स्टेज में किया जाता है। किस में किया जाता है? सेकंड स्टेज में। एरोम क्या होता है अभी इसके बारे में हम बात करेंगे डिटेल्स में, लेकिन एक बात आपको ध्यान रखना है, हो सकता है यहाँ पर एमनियोटॉमी मेंशन किया जाए। क्या? एमनियोटॉमी, ठीक है, नीचे डिटेल्स मेंशन है, हो सकता है यहाँ पर एमनियोटॉमी मेंशन किया जाए तो आपका आंसर क्या होगा? एमनियोटॉमी होगा। लेकिन यह सेकंड स्टेज में की जाती है क्योंकि जो एरोम होता है इसी को एमनियोटॉमी कहा जाता है। ओके, अब यहाँ पर डिटेल्स देखें, वीडियो को स्किप मत करना, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है आपके लिए, इन्हें समझ लें आप। Artificial ruptures of the membranes, ये ए आर ओ एम का फुल फॉर्म है एरोम का, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं artificial R for ruptures of the membranes, इसका मतलब होता है झिल्ली का कृत्रिम रूप से कृत्रिम रूप से टूटना या तोड़ा जाना, ठीक है। ये एक विशेषज्ञ के द्वारा किया जाता है जो गायनकोलॉजिस्ट होती है, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं amniotomy also known as the artificial ruptures of the membrane, मतलब एमनियोटॉमी की एमनियोटॉमी को ही ए आर ओ एम मतलब एरोम कहा जाता है। अथवा आप समझ सकते हैं यहाँ पर ब्रेकिंग द वाटर्स, या इसका मतलब ये होता है कि ब्रेकिंग द वाटर, वाटर की थैली को या वाटर जो सैक होती है उसको तोड़ा जाता है। Is the intentional ruptures of the amniotic sac by and the obstetrical providers, मतलब जो प्रसूत प्रसूत विशेषज्ञ नहीं होती जो जो डिलीवरी कराती हैं डॉक्टर्स, ठीक है, या कर, कराते हैं कराती हैं, ठीक है, उनके द्वारा ये कार्य किया जाता है। कौन सा? एरोम वाला प्रोसेस। एरोम का मतलब एमनियोटॉमी कराया जाता है, ठीक है। अब इसमें कराया क्या जाता है, किया क्या जाता है, इसके बारे में भी हम समझेंगे। यहाँ पर देख लें, पहले एक दो पॉइंट हैं। Amniotomy is usually perform for the purpose of the inducing और the expediting the labours. ये इसलिए किया जाता है कि प्रसव को प्रेरित किया जा सके या जो लेबर्स है वो आसानी से जल्दी हो सके, ठीक है, इसलिए ये किया जाता है। क्या? एरोम या एमनियोटॉमी इसलिए परफॉर्म किया जाता है। अब अगर इसे इमेज में आप देखना चाहते हैं तो हम आपको दिखाते हैं। पहले यहाँ पर आप समझ लें थोड़ा सा, जो यूट्रस की यूट्रस होता है, ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, ये जो यहाँ पर सर्विक्स होता है, ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, एक एमनियोटिक फ्लूइड या सैक पाई जाती है, ठीक है, एमनियोटिक सैक होती है। इसमें क्या किया जाता है, थोड़ा सा छेद किया जाता है, एक या दो छेद कर दिए जाते हैं, जिसमें जो लिक्विड भरा होता है ना, जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है, वो बाहर आने लगता है बाय the vagina, ठीक है, बाय बाय the vagina क्या होता है, वो बाहर आने लगता है। ये ये क्या होता है, स्पेकुलम के माध्यम से इसमें स्मॉल छोट किया जाता है, मतलब छेद किया जाता है, होल किया जाता है, ठीक है, ताकि जो कंट्रैक्शन है वो आसानी से, मतलब कंट्रैक्शन आसानी से हो सके। क्योंकि जब फ्लूइड इसमें भरा होगा ना, जब इसमें लिक्विड भरा होगा ना यूट्रस में, तो क्या होगा, इसका जो कंट्रैक्शन होगा वो अच्छे से नहीं होगा। कंट्रैक्शन का मतलब होता है ये जो यूट्रस होता है इसका फूलना और सिकुड़ना, फूलना और सिकुड़ना, मतलब कम ज़्यादा होना, ऊपर नीचे होना, ये नहीं हो पाता अगर फ्लूइड भरा होता है। तो इसलिए यहाँ से बाईवेजाइनल क्या कहता है, एक स्पेकुलम के माध्यम से या स्पाइनल नीडल ली जाती। कौन सी नीडल? स्पाइनल नीडल ली जाती है। स्पाइनल नीडल से माध्यम से यहाँ से एक छेद किया जाता, होल किया जाता, ठीक है। तो उससे क्या होता है, ये एमनियोटिक जो फ्लूइड होता है ये धीरे धीरे बाहर निकलने लगता है। जब ये एमनियोटिक फ्लूइड धीरे धीरे बाहर निकलने लगता है ना, तो इसमें जो जिसमें जो लिक्विड भरा होता वो क्या होता, वो कम हो जाता। तो पेट क्या होगा, ये जो जो मतलब यूट्रस वाला पार्ट होगा, ये क्या होगा, नीचे की ओर धसेगा। धसने का मतलब ये है कि इसमें कंट्रैक्शन स्टार्ट हो जाएगा, मतलब संकुचन शिथिलन हो जाएगा, संकुचन शिथिलन हो जाएगा। और ये इसलिए किया जाता है ताकि जो लेबर होता है उसको इंड्यूस किया जा सके या लेबर को जल्दी कराया जा सके, ठीक है, इसलिए किया जाता है। अगर आप इमेज में देखना चाहते हैं, चलिए दिखाते हैं आपको इमेज में। अब आप अपनी इमेज में देख सकते हैं इम्यूनोटॉमी जो किस तरह परफॉर्म की जाती है। आप अपनी इमेज में देख सकते हैं, ये देखिए, ये देखिए एक स्मॉल क्या होता है, प्लास्टिक का होता है या स्पाइनल नीडल भी ली जाती है, ठीक है, उसके माध्यम से यह की जाती है। ये लिखा है प्लास्टिक हुक, क्या है, एक तरह का प्लास्टिक हुक है। यहाँ पर क्या होता है, ये जो झिल्ली दिख रही है ना, मेम्ब्रेन्स, इसी में क्या कहता जाता है, छेद कर दिया जाता है, होल कर दिया जाता है, ताकि ये फट जाएगी, थोड़ी सी मतलब छेद हो जाएगी, तो इससे जो लिक्विड होगा वो बाहर आने लगेगा। ये जो फूला हुआ पार्ट होता है ना यूट्रस का, ये क्या होगा, नीचे की ओर दब जाएगा। जब जब बेबी होता अंदर और एमनियोटिक फ्लूइड भरा होता ना, तो ये क्या होता, बहुत फूला हुआ होता, तो इसमें कंट्रैक्शन जल्दी जल्दी नहीं हो पाते, कंट्रैक्शन नहीं हो पाते, या माँ के द्वारा ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाया जा सकता कि बेबी आउट हो जाए, ठीक है। तो इसीलिए इसमें क्या किया था, हल्का सा स्मॉल इंसिजन या मतलब थोड़ा सा स्मॉल छेद कर दिया जाता, ठीक है। ये स्पाइनल नीडल से भी कहते हैं, प्लास्टिक हुक के माध्यम से भी किया जाता, ये एक या दो कर दिए जाते छेद, ठीक है, ताकि ये इसका जो फ्लूइड है वो बाहर आने लगता है, ठीक है। आप यहाँ पर देख रहे होंगे, इमेज में दिखाई दे रहा होगा आपको, ये सर्विक्स है, ये एमनियोटिक फ्लूइड है, ये एमनियोटिक सैक है, ठीक है, इसमें किया जाता है, इसमें एमनियोटिक सैक में, ठीक है, ताकि एमनियोटिक फ्लूइड बाहर आ सके। ओके, आप सेकंड इमेज में भी देख सकते हैं, यहाँ पर अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये देखिए किस तरह बायोवेजाइनल से ये सर्विक्स है यहाँ पर, ठीक है, इसके माध्यम से यहाँ पर क्या किया है, ये देखो छेद किया जा रहा है, दिख रहा है ना आपको, यहाँ पर ये छेद किया जा रहा है।
ये एमनियोटिक सैक में छेद किया जा रहा है ताकि इसका जो एमनियोटिक फ्लूइड है ये बाहर आ जाएगा, जो द्रव भरा हुआ है बाहर आएगा, तो जो पेट का आकार होगा ना, जो तनाव होता है, टेंशन होता है ना, ये क्या होता है, नीचे की ओर प्रेशर इसमें कम हो जाएगा, ठीक है। तो संकुचन शिथिलन आसानी से होंगे, जिसका मतलब कहते हैं कंट्रैक्शन आसानी से हो जाएंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप देख रहे होंगे और समझ गए होंगे। यहाँ पर देख सकते हैं ये उंगलियों के माध्यम से भी किया जा सकता है, लेकिन क्या होता है इसमें इंस्ट्रूमेंट यूज किए जाते हैं, ठीक है। ये टच करके देखा जाता है, ठीक है, ये टच करके देखा जाता है। ये सर्विक्स वाला पार्ट होता है, ये दिख रहा होगा आपको, ये वेजाइना वाला पार्ट है, वेजाइना के माध्यम से ये इंटर किया जाता है और ये एमनियोटिक सैक दिख रहा होगा, ठीक है। एमनियोटिक सैक वाली जो झिल्ली दिख रही है ना आपको, ये ये जहां पर बेबी लेटा हुआ है ना, ये जहां पर बेबी लेटा हुआ है, ये एमनियोटिक फ्लूइड है जिसमें लेटा हुआ है, इसी को यूट्रस कहा जाता है, ये पूरे पार्ट को यूट्रस कहा जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं एमनियोटिक सैक में क्या किया जाता है, ये तो यहाँ पर मतलब फिंगर के माध्यम से दिखाया गया, लेकिन प्लास्टिक हुक का यूज किया जाता है या स्पाइनल नीडल का यूज किया जाता है, ठीक है, ताकि फ्लूइड इससे बाहर आ सके और कंट्रैक्शन आसानी से हो सके और एक्सपीडिशन ऑफ the labour या इंड्यूसिंग द लेबर, मतलब लेबर को प्रेरित किया जा सके। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आप टू पढ़ें, फिर इसके बाद आंसर बताएं। बिशप स्कोर करते समय कौन सी फाइंडिंग बता बताएगी कि माता प्रसव हेतु तैयार नहीं है? What finding will indicate the mother is not ready for labour when scoring the Bishop. क्या होगा राइट आंसर इसका? मैंने इसको आपको बताया था कि बिशप स्कोर क्या होता था, इसके नंबर कितने होते हैं, जीरो से थर्टीन तक होते हैं, ऐसा कुछ बताया था ना आपको पिछले वीडियो में, कई वीडियो में मैं बता चुका हूँ बिशप स्कोर के बारे में। लेकिन आपको यहाँ पर बताना है कि बिशप स्कोर स्कोरिंग की जाती, ठीक है, बिशप स्कोरिंग की जाती लेबर के समय कि हाँ क्या ये लेबर के लिए तैयार है, डिलीवरी के लिए तैयार है माता, या माँ तैयार है, महिला तैयार है या नहीं, ठीक है। तो इसमें इस कुछ स्कोरिंग की जाती, कुछ चीज़ें देखी जाती, डायलेशन देखा जाता, स्टेशन जीरो मतलब फेटल स्टेशन देखा जाता, इफेसमेंट देखा जाता और ये सर्वाइकल पोजीशन देखी जाती है। तो आप यहाँ पर बताना है कि वो कौन सी कंडीशन होगी, तीन सही है एक गलत है, ठीक है। वो कौन सी कंडीशन होगी जिसमें माता लेबर हेतु या प्रसव हेतु या डिलीवरी हेतु तैयार नहीं होगी, उस समय पर वो कंडीशन होगी। आपको दिए गए ऑप्शन में से वो आंसर सेलेक्ट करना है। क्या होगा राइट आंसर? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन एग्जाम्स के लिए, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ से आपको पांच क्वेश्चन जरूर है, लेकिन पंद्रह बीस क्वेश्चन कंप्लीट होंगे, ठीक है, तो इसलिए वीडियो को स्किप ना करना। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्या? Option D. देखिए बिशप स्कोर जब किया जाता है ना तो उसमें फाइंडिंग ये बताती कि अगर पोस्टीरियर पोजीशन है, सर्वाइकल की अगर पोस्टीरियर पोजीशन है तो इस पोजीशन में माता प्रसव हेतु या डिलीवरी हेतु तैयार नहीं है, ठीक है। अब कंडीशन कौन कौन सी होती है जिसमें तैयार होती माँ, ठीक है, महिला तैयार होती है, स्टेशन उसका जीरो होगा या एक होगा या एक से ज़्यादा होगा, समझ रहे हैं मेरी बात? अभी भी हम इसको बताएंगे, इमेज में आप देखेंगे वहां पर, ठीक है। तो अगर इस फेटल स्टेशन जीरो होता या एक होता प्लस में, ठीक है, प्लस टू होता, ठीक है, तो इसका मतलब माँ प्रसव तैयार है। फैलाव जो डायलेशन होता सर्विक्स का वो अगर आठ हो जाता या ग्रेटर देन फाइव होता, ठीक है, फाइव होता या इसे कहा जाता है फाइव होता या ग्रेटर देन फाइव होता या इज इक्वल टू फाइव, पाँच के बराबर होता है या इससे ज़्यादा होता है, इसका मतलब माँ प्रसव है तो तैयार है। और इफेसमेंट जब एट्टी परसेंट हो जाता, कितना? अस्सी परसेंट। इफेसमेंट मैंने बताया था ना, the thinning of the cervical, the thinning of the cervix, you know, तो मैंने आपको बताया था सर्विक्स का पतला हो जाना, थिनिंग हो जाना मतलब सर्विक्स का वहाँ से हट जाना या फैलाव होना या स्ट्रेचेज होना, it is called the effacement.
आप जानते होंगे मैंने कई बार बताया इस टर्म्स को कहा जाता है, इंग्लिश में ध्यान रखें, इफेसमेंट का मतलब होता है थिनिंग ऑफ the cervix या सर्वाइकल, ठीक है, सर्विक्स का पतला हो जाना, ठीक है, या स्ट्रेस हो जाना। तो अगर ये 80 परसेंट हो जाता है तो इसका मतलब माता या महिला वो फीमेल्स क्या है, तैयार है किसके लिए, प्रसव के लिए, ठीक है। लेकिन अगर पोजीशन सर्वाइकल पोजीशन पोस्टीरियर होती तो वो तैयार नहीं है। अब इसे समझे कौन कौन सी कंडीशन होती जिसमें महिला तैयार होती, जिसमें ना तैयार होती, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ गुड कंडीशन मेंशन की गई जिन जिनमें क्या होता है, आप इसे हिंदी में लिख लेना अगर बात समझ में ना आ रही हो तो। Induction of the labour is consider good, मतलब माता या फीमेल्स क्या होती वो प्रसव के लिए तैयार होती कब, जब डायलेशन पाँच छः होता है या इससे ज़्यादा होता है, जैसे कि ऑप्शन में आठ मेंशन किया गया है, ठीक है। इफेसमेंट कितना होता, अस्सी से ज़्यादा होता या अस्सी के आसपास होता। फेटल स्टेशन कितना होता, जीरो होता या जीरो से ज़्यादा होता, जैसे हमारा मतलब यहाँ पर जीरो से ज़्यादा का मतलब है प्लस वन प्लस टू, ठीक है, इतना ही माना जाता है। यहाँ पर क्या होता है, डिलीवरी हो जाती। कंसिस्टेंसी मीडियम या सॉफ्ट होती, अगर सॉफ्ट हो जाता है तो इसका मतलब डिलीवरी हो जाएगी, ठीक है। फिर्म होता है इसका मतलब नहीं होगी। अभी हम आपको समझाएंगे क्या क्या कंडीशन होती है। पोजीशन में मिड या इंटीरियर होता, यही पोजीशन थी सर्वाइकल, ठीक है, मिड या इंटीरियर होता है, इंटीरियर वेरी वेरी गुड, ठीक है, बहुत अच्छा माना जाता है, इसका मतलब डिलीवरी आसानी से हो जाएगी। जब पोस्टीरियर होता है ये बैड माना जाता है, कैसा माना जाता है, बैड। अब इसे आप इमेज में देखें, वहां पर आपको समझ में आएगा कि क्या क्या कंडीशन इंक्लूड की जाती है जब प्रसव हो सकता है या नहीं हो सकता। बिशप स्कोर आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आप देख लीजिए बिशप स्कोर है। अब यहाँ पर जो पॉइंट समझाता हूँ इन्हें समझ लेना, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए बिशप स्कोर में क्या क्या कंडीशन होती है जब आसानी से डिलीवरी हो जाती है, ठीक है। ये तीन मतलब जैसे कि जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, ठीक है। अब जो थर्ड होता है, थर्ड वाला, इसमें जो नंबर आएंगे इसका मतलब सेकेंड और थर्ड में आएंगे तो इसका मतलब डिलीवरी के प्रसव के आसानी से चांस है कि जल्दी से हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए कब कब नहीं होगी, जब डायलेशन क्लोज्ड होगा। डायलेशन का मतलब जो सर्विक्स का डायलेशन होता है वो क्लोज्ड होगा तो इसका मतलब नहीं होगी। अगर एक से दो होगा तो इसका मतलब थोड़े से चांस है कि आगे अगर प्रोसीजर जल्दी जल्दी होता है तो चांस हो गए, ठीक है। सेकंड और थर्ड वाले में जो नंबर लिखे होंगे, ठीक है, इसका मतलब इस वाली कंडीशन में डिलीवरी आसानी से होगी, इन वाली कंडीशन में डिलीवरी आसानी से जल्दी से नहीं होगी, मतलब expedition of the labours is not okay done. अब यहाँ पर देखें इफेसमेंट लिखा गया है, अगर जीरो से तीस तक होता, अगर इफेसमेंट जीरो से तीस तक, इफेसमेंट का मतलब क्या बताया था मैंने, थिनिंग ऑफ the cervix, ठीक है, सर्विक्स का पतला होना। अगर जीरो से तीस है तो इसका मतलब कंडीशन बैड है, डिलीवरी आसानी से नहीं होगी। अगर चालीस से पचास है तभी थोड़ी प्रॉब्लम होती, अगर साठ से सत्तर या अस्सी होती, ये वाली कंडीशन गुड मानी जाती है, तीसरी वाली, ठीक है, जो तीसरे नंबर पे लिखी गई है। ये जो सर्विस का फैलाव है पाँच से ज़्यादा होता है या आठ के बराबर होता, और यहाँ पर इफेसमेंट अस्सी होता या अस्सी से ज़्यादा होता, ठीक है, तब ये सही माना जाता। अगर जो फेटल स्टेशन होता वो माइनस वन, माइनस वन नहीं मानेंगे, यहाँ पर जीरो लेंगे, ठीक है, माइनस वन के बाद जीरो आता, फिर प्लस वन आता, फिर प्लस टू आता, जीरो या या जीरो से ज़्यादा ग्रेटर मैंने मेंशन किया है, ठीक है, एक या दो, ठीक है, तब क्या है डिलीवरी आसानी से हो जाती है। कंसिस्टेंसी अगर फिर वो मानी जाएगी इस कंडीशन में, ये वाली कंडीशन, ठीक है, इनमें क्या होता है डिलीवरी में काफ़ी प्रॉब्लम्स होती है ये वाली, अगर डायलेशन क्लोज्ड है, इफेसमेंट जीरो से थर्टी है, फिर स्टेशन माइनस थ्री है और कंसिस्टेंसी कितनी है, फिर्म, फिर्म का मतलब है दृढ़ है या ओपनिंग नहीं हुई है, ठीक है। और पोस्टीरियर जो पोजीशन है वो पोस्टीरियर है तो इसका मतलब प्रॉब्लम है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए पोजीशन वाले सेक्शन में आपको दिख रहा होगा मिड या इंटीरियर, इंटीरियर का मतलब डिलीवरी आसानी से हो जाएगी और अच्छी तरह हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर कंसिस्टेंसी में अगर सॉफ्ट होगा, मीडियम होगा, सॉफ्ट मीडियम मतलब फिर्म वाला बैड, मीडियम वाला थोड़ा अच्छा और सॉफ्ट वाला बहुत अच्छा, समझ रहे हैं। स्टेशन माइनस थ्री बैड, माइनस टू थोड़ा अच्छा, माइनस वन उससे ज़्यादा अच्छा, जीरो उससे ज़्यादा अच्छा, प्लस वन प्लस टू मतलब बेस्ट, ठीक है। मतलब ये वाली कंडीशन मानी जाएगी बिशप स्कोर में कि जब वो डिलीवरी आसानी हो जाएगी। सब में देखेंगे आप लास्ट में जो कॉलम में लिखा हुआ है, जैसे इंटीरियर अच्छा माना जाएगा, सॉफ्ट अच्छा माना जाएगा, ठीक है, एक दो तीन ये इस फेटल स्टेशन अच्छा माना जाएगा। आपको ये नंबर ध्यान रखने हैं, ठीक है। इफेसमेंट कितना होगा, अस्सी होगा तो अच्छा माना जाएगा। डायलेशन कितना होगा, पाँच से ज़्यादा होगा या आठ के आसपास होगा, ठीक है, तो अच्छा माना जाएगा। ये बिशप स्कोर अच्छा माना जाएगा, मतलब जो प्रसव होगा वो आसानी से हो सकेगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे अच्छे से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आप क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या होगा राइट आंसर इसका। एएनसी के दो मुख्य कंपोनेंट कौन से होते हैं? What are the two main component of the ANC? क्या होगा राइट आंसर इसका? कमेंट करिए, ऑप्शन पढ़ लीजिए जल्दी से सावधानी के साथ, फिर आंसर बताएं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, सलाह तथा परीक्षण, एडवाइस एंड टेस्टिंग या कहेंगे डायग्नोसिस, ठीक है। यहाँ पर डायग्नोस भी लिख के आएगा तभी आंसर सही माना जाएगा। हिंदी वाले ये ध्यान रखें, सलाह या परीक्षण, ठीक है। बाकी और भी होते हैं लेकिन ये दो मेन माने जाते हैं एएनसी में। एएनसी में मतलब क्या होता है, एंटीनेटल केयर, ठीक है। क्या होता है, एंटीनेटल केयर। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, एडवाइस या टेस्टिंग होगा, परीक्षण किया जाएगा। एएनसी सेंटर में क्या होता है, सलाह भी दी जाती है और उनका टेस्टिंग वगैरह भी किया जाता है, डायग्नोसिस वगैरह भी की जाती है, ठीक है। तो ध्यान रखिए आप थोड़ा डिटेल्स मेंशन है, इसे समझ लेते हैं क्या क्या बातें होती है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन डी पर मैंने मेंशन कर रखा है एडवाइस एंड टेस्टिंग या तो डायग्नोसिस, ठीक है, दोनों में से कोई एक मिलेगा, हिंदी में सेम टू सेम मिलेगा। सलाह तथा परीक्षण, एएनसी का मतलब क्या होता है, एंटीनेटल केयर होता है। एंटीनेटल केयर का मतलब क्या होता है, प्रसव पूर्ण देखभाल। जब भी क्या होता है, डिलीवरी के पहले जो कंडीशन होती ना उसे एएनसी कहा जाता है। क्या, जब बेबी यूट्रस के अंदर होता है उसे एएनसी कहा जाता है। मतलब एंटीनेटल केयर मतलब प्रसव से पूर्व जो देखभाल की जाती बेबी की या माँ की, उसे एंटी एएनसी एएनसी के एएनसी कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं एक दो पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो अभी नया अपडेट है आपके लिए, ठीक है। World Health Organization WHO has updated its recommendation from a minimum four antenatal care contact to a minimum of the eight content to reduce the perinatal mortality and to improve the women's experience of the cares. इसका मतलब ये है कि डब्ल्यू एच ओ पहले जो एएनसी की, जो पहले जो थी एएनसी की विजिट थी गर्भवती महिलाओं के लिए, वो कितनी मानी जाती थी, चार मानी जाती थी। कितनी, कम से कम मिनिमम की मैं बात कर रहा हूँ, चार मानी जाती थी, ठीक है। लेकिन अब डब्ल्यू एच ओ ने नया अपडेट किया, यूनिसेफ और डब्ल्यू एच ओ ने नया अपडेट किया है क्या, अब जो एंटीनेटल केयर होंगी वो आठ मानी जाएंगी। कितनी मानी जाएंगी, आठ। आठ मानी जाने का मतलब ये है कि आठ कराई जानी चाहिए। क्यों कराई जानी चाहिए? इससे क्या होता है, ये लिखा perinatal mortality and to improve the women's experience for the care. इसमें जो बेबी होता, माँ होता, उनकी अच्छे से देखभाल की जाती, ठीक है। एंटीनेटल केयर में होता ही क्या, इसमें जो एएनसी होता है इसमें इनके सलाह दी जाती है, कैसी कंडीशन चल रही है, कैसा खान पान चल रहा है, न्यूट्रिशन क्या चल रहा है, कोई प्रॉब्लम्स है, किस तरह का दर्द क्या महसूस हो रहा है, सारी चीज़ें इसमें देखी जाती है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम्स जो होती तो इसके लिए कम से कम प्रेगनेंसी के दौरान चार तो एएनसी जरूरी है, चार सौ एएनसी विजिट जरूरी होता है। अगर अब अगर आइडियल की बात करें तो तेरह होता, आइडियल कितनी होती, तेरह होती, मिनिमम कम से कम कितनी होती, चार होती। लेकिन जो अब नया अपडेट आया डब्ल्यू एच ओ का ना, डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया, अब चार को आठ में बदल दिया है। किस में कर दिया है, चार को आठ में, ठीक है। क्यों किया है इसने चार से आठ? क्योंकि कहा है कि इसने कि माँ की अच्छे से देखभाल की जा सके और बेबी की अच्छे से केयर की जा सके और अच्छे से उनको मतलब डिलीवरी के लिए मतलब मतलब प्रेरित किया जा सके ताकि कोई भी प्रॉब्लम्स ना हो या उनका जो मृत्यु दर है उसको कम किया जा सके, ठीक है। ये अपनी जाके माताएं लोग जो गर्भवती होती वो अपनी प्रॉब्लम प्रॉब्लम्स बताएंगी एएनसी पे, ठीक है। तो इनकी प्रॉब्लम्स को सुना जाता है, उसी हिसाब से डायग्नोसिस या टेस्टिंग वगैरह की जाती है, सलाह दी जाती है, ठीक है। तो पहले चार थी, अब आठ कर दी गई, अपडेट किया गया डब्ल्यू एच ओ के द्वारा किया गया, ठीक है। यूनिसेफ ने भी यही बताया, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपको, पहले चार थी एएनसी विजिटिंग, अब लेकिन आठ कर दी गई हैं, तो ये पॉइंट ध्यान रखना आप, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फोर, पढ़े फिर आंसर बताएं। निम्न में से कौन सा प्रेगनेंसी का एक प्रोबेबल साइन नहीं है? Which of the following is not a probable sign of pregnancy? क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी राइट आंसर हो। ये मैंने एक बार बताया था ना, Probable sign of pregnancy बहुत सारे बताए थे आपको, ठीक है। उनमें से एक नहीं है, कौन सा नहीं है, ये आपको दिख रहा होगा ऑप्शन डी पर। क्या मॉर्निंग सिकनेस नहीं है? क्यों नहीं है? क्योंकि ये क्या होता है, ये गर्भावस्था के प्रारंभिक तीन तीस तीन महीने तक होता। कब होता? मॉर्निंग सिकनेस में क्या होता है, वह जी मिचलाता और उबकाई आती है, सारी प्रॉब्लम्स होती है। और यहाँ पर Probable sign of pregnancy की बात की जा रही तो वेजाइनल डिस्चार्ज होता है जब प्रोबेबल साइन मतलब Probable sign of pregnancy का मतलब जब डिलीवरी के ज़्यादा चांसेस होते हैं या ईडीडी के पास समय आ जाता, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, एचसीजी टेस्ट पॉजिटिव आता, ठीक है, ब्रेक्सटन कॉन्ट्रैक्शन होता, ये सारी चीज़ें होती है। और ये ये सारे प्रोबेबल साइन है। मैंने और भी साइन बताए थे, इंक्लूड नहीं किए यहाँ पर, पिछले वीडियो में बताए थे मैंने कई सारे साइन। देखिए मैंने बताया था आपको चैडविक साइन, एक बताया था गुडल साइन, ये प्रोबेबल साइन है, ठीक है। और एक बताया था मैकडोनाल्ड साइन बताया था, पैमलर साइन, हेगर साइन बताया था। याद आया आपको कुछ? अगर याददाश्त लौटी तो अच्छी बात है। हेगर साइन बताया था, मैकडोनाल्ड साइन बताया था, गुडल साइन बताया था, चैडविक साइन बताया था। ये सारे Probable sign of pregnancy हैं, ठीक है, Probable sign of pregnancy है। फिर इसके अलावा ये भी होते हैं, वेजाइनल डिस्चार्ज होता है, एचसीजी पॉजिटिव आता है, ब्रेक्सटन कंस्ट्रक्शन होता है, ये भी ये प्रोबेबल साइन माने जाते हैं। जब क्या होता है, ईडीडी के पास में कोई भी गर्भवती महिला पहुंचती है तो ये सारी कंडीशन देखने को मिलती हैं, लेकिन मॉर्निंग सिकनेस नहीं मिलती, क्योंकि ये क्या होते हैं, ये गर्भावस्था के प्रारंभिक तीन से चार महीने तक होता है, ठीक है। प्रारंभिक महीने में तीन तीन महीने तक ज़्यादातर मॉर्निंग सिकनेस होती है, ठीक है। तो ध्यान रखना आपको, या यूँ कह सकते हैं फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव।
क्वेश्चन बहरहाल सभी इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन में कम से कम चार चार पाँच पाँच क्वेश्चन बन जाते हैं आपके, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान दिया करें, टॉपिक भी कवर हो जाते हैं यहाँ से आपके। क्वेश्चन नंबर फाइव, अगर आपको क्वेश्चन मिलेंगे तो यहीं से मिल जाएंगे, ठीक है, पॉइंट टू पॉइंट मिलेंगे, नहीं मिलेंगे तो आपको डिटेल्स में मिल जाएंगे, ठीक है। इसके बाहर कुछ नहीं जाता, जो पॉइंट इंपॉर्टेंट होते हैं वो जरूर इंक्लूड करते हैं हम। मेनोपॉज का मुख्य लक्षण क्या है? What are the main symptoms of the menopause? According to option आपको बेस्ट आंसर सेलेक्ट करना है यहाँ पर, बेस्ट आंसर, ठीक है। इंक्रीज यूरिन का मतलब होता है यूरिन की मात्रा बढ़ जाना, ठीक है। अब ऑप्शन आप देख लें फिर बताएं आंसर क्या होगा, राइट आंसर इसका। मेनोपॉज का जो मुख्य लक्षण होता है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्या ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा? हॉट फ्लैश, हॉट फ्लैशेज या हॉट फ्लैश कहेंगे। मेनोपॉज का ये मुख्य लक्षण है, आपको यही पॉइंट याद करना है, ठीक है। जैसा लिखा हुआ इसी तरह जब भी एग्जामिनर पूछेगा तो यही पूछेगा, ठीक है। बाकी दिए गए ऑप्शन में जो जो कंडीशन होती, जो जो लक्षण आते वो हमने बहुत डिटेल से मेंशन किए, उन्हें भी समझाएंगे। पहले आप समझेंगे इसके बारे में जो ये हॉट फ्लैशेज होता, ओके। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर ये हॉट जो फ्लैशेज होता है इसका मतलब क्या होता है। Suddenly feeling of the warmth usually the most intense over the face, neck and chest and the profuse the sweating. अत्यधिक पसीना आना, आना मतलब कॉमनली ड्यू टू मेनोपॉज। इसका मतलब ये होता है कि जो हॉट फ्लैशेज एक तरह के लक्षण होते हैं मेनोपॉज में, इसमें क्या होता है, चेहरा और जो नेक होती, चेस्ट होता, ये क्या होता, बहुत गर्म रहता। कैसा रहता, मतलब वार्म फील करता, गर्म फील करता, गर्मी फील करता, ठीक है। और अत्यधिक पसीना आता, ये मेनोपॉज की कंडीशन होती है। मेनोपॉज में ऐसा देखने को मिलता है या मेनोपॉज के ऐसे लक्षण होते हैं, ठीक है। कॉमनली यहाँ पर देखा गया commonly due to in menopause, ठीक है। मेनोपॉज में ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है। अत्यधिक पसीना आता, फेस और गर्दन और चेस्ट में क्या होता, हमेशा सी गर्मी या वार्म वार्म बना रहता, वार्म मतलब समझते हो ना, गर्म थोड़ा सा बना रहता। अब कुछ कंडीशन और मेंशन की गई यहाँ पर, इन्हें समझते हैं। The period in the women's life typically between the age of the forty five and fifty where the menstruation ceases. कहा जाता है जो मेनोपॉज की कंडीशन होती है ना, ये पैंतालीस से पचास साल के बीच में होती है। कब होती है? पैंतालीस से पचास साल के बीच में ये अकर्स होती है। तो ये पॉइंट ध्यान रखना। मोस्टली मोस्टली जो ज़्यादा माना जाता है वो पचास साल माना जाता है, ठीक है, एवरेज। यहाँ पर हमने अमेरिका का थोड़ा डाटा इंक्लूड किया कि अमेरिका जो महिलाएं होती उनका जो मेनोपॉज होता है वो कब होता है, ठीक है, वो 50 ईयर्स के आसपास होता, इक्यावन साल वो लोगों ने एवरेज माना। तो आप अपने इंडिया के लिए 50 से इक्यावन ध्यान रख सकते हैं। लेकिन जब भी अपने यहाँ पूछा जाता है ना, देखिए मेनोपॉज की जो मेन कंडीशन होती है वो 50 साल में तो होती ही होती लगभग लगभग, कुछ को जाती है अपवाद छोड़ के, किसी को 60 भी जाती, ठीक है। मेनोपॉज की कंडीशन महिलाओं में किसी किसी को साठ साल तक भी होती है, साठ साल तक भी होती है। लेकिन आपको इसका रेंज ध्यान रखना है पैंतालीस से पचास के बीच में, कितना, फोर्टी फाइव टू फिफ्टी के बीच में होता। तो ये ध्यान रखना मेनोपॉज के बीच की ये एवरेज टाइम है, ठीक है। और अगर अमेरिका के लिए बात करें, यूएसए के लिए मेनोपॉज की कंडीशन वो इक्यावन साल मानी जाती है, ठीक है। और अगर आपको एक बात ध्यान रखें और जैसे कि ऑप्शन ए बी इस तरह मेंशन किया जाए, ए में पैंतालीस, बी में पचास और सी में पचपन मेंशन कर दिया जाए, डी में मान लो सत्तर मेंशन कर दिया जाए, तब आपका आंसर पचास वाला सही माना जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखना आप ज़्यादातर रेंज में देते ये लोग, एग्जामिनर जो होते वो रेंज में देते, आपको पैंतालीस से पचास देते। अगर एवरेज में बात करेंगे आप इंडिया के लिए डाटा फिफ्टी यूज करेंगे, ओके।
अगर उन्होंने ऐसा क्वेश्चन पूछा कि मेनोपॉज की कंडीशन कब से स्टार्ट हो जाती, तो आप बताएंगे 45 से स्टार्ट हो जाती, ठीक है, 45 से ज़्यादातर 45-50 का बीच का टाइमिंग ज़्यादा माना जाता। ओके, एवरेज आप 50 बता सकते हैं, क्योंकि यूएसए में क्या होता 51 ईयर्स लेता सीडीसी डाटा। ओके, अब यहाँ पर देखते हैं कि जो मेनोपॉज की कंडीशन होती है इसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आती, क्या क्या चीज़ें कम होती। Decrease the production of the estrogen hormones and the progesterone hormone. इसमें जब मेनोपॉज की कंडीशन होती है ना महिलाओं में, तो एस्ट्रोजन हार्मोन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स की मात्रा क्या होती है, कम हो जाती है। तो जनरली बात है, आप जानते होंगे एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स क्या होते हैं, एक तरह के प्रेगनेंसी हार्मोन्स होते हैं या फीमेल सेक्स हार्मोन्स होते हैं। जब मेनोपॉज की या, या मेंसेज रुक जाते या, या पीरियड रुक जाते तो आपको पता ही होगा इन्हीं की वजह से क्या होता है, पीरियड होते, ठीक है। अब यही क्या होंगे, डिक्रीज हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। ओके, और भी कई कंडीशन मेंशन की गई है, आप इन्हें समझ लेते हैं आपसे। Common symptoms, common symptoms included hot flashes. देखिए पहले नंबर पर हॉट फ्लैशेज मेंशन किया गया, इसका मतलब क्या है, बॉडी वार्मथ बना रहता, गर्म बना रहता, ठीक है, बॉडी का, क्योंकि जो मेंसेज होते ना ये बॉडी के टेम्परेचर को भी रेगुलेट करते, समझे आप, बॉडी के टेम्परेचर को क्या करते, रेगुलेट करते, मतलब नियंत्रित करते। अब जब नियंत्रण काम खत्म हो गया, ठीक है, मेंसेज हो नहीं रहे, तो इसका मतलब बॉडी क्या होगा, वार्मथ होगा, गर्माएगा, ठीक है, गर्म होगा। वेजाइनल ड्राइनेस आ जाती, वेजाइना में क्या होता है, सूखापन आ जाता है, ड्राइनेस आ जाती है। There may also be sleep disturbance, सोने में प्रॉब्लम्स होती है। सोने का मतलब स्लीपिंग वाला सोना, ठीक है, वो वाला सोना नहीं, सोना चांदी, ठीक है, सोने में प्रॉब्लम्स होती, ठीक है। और रात में क्या होता, पसीना बहुत निकलता। कॉमनली मतलब मैं मीनोपॉज की कंडीशन की बात कर रहा हूँ, जिसको मेंसेज होते, पीरियड होते, उनको होता है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन जिनको होने के चांस होते या जिनका एज इसके आसपास होता 45 या 50 के आसपास, उनमें ये कंडीशन देखने को मिलती है। The combination of the these symptoms can cause the anxiety and depression, pain can occur sexual intercourse, night sweating, sweating, irritability and dry skin. समझ गए ना आप क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है। देखिए उनको चिंता होती बहुत ज़्यादा, एंजाइटी डिप्रेशन में हो जाती वो लोग, काफ़ी ज़्यादा महसूस करते डिप्रेशन, और पेन होता सेक्स करने के दौरान, pain can occur sexual intercourse, इसका मतलब होता है सेक्स के दौरान क्या होता है, उन्हें पेन होता, पेन महसूस होता। नाइट स्वीटनिंग, रात में पसीना होता, इरिटेबिलिटी बहुत चिड़चिड़ापन होता, ड्राई स्किन, स्किन क्या होती है, ड्राई हो जाती है उनकी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे ये सारे पॉइंट। आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं और देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, ठीक है। तो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, चैनल पे नए से सब्सक्राइब करना, लाइक करना, हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर करना, ओके। और हमारा नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। और जो लोग नोट्स हमारे परचेज करना चाहते हैं तो नीचे व्हाट्सअप नंबर हमारा दिया जाएगा, आप अपना नाम, एड्रेस और किस एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं, कौन से एग्जाम से, आप जरूर मेंशन करें वहाँ पर और मैसेज करें हमें, ठीक है, जिनको नोट्स परचेज करना है, ठीक है। तो चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, पर thank you, bye bye, take care.